हेलो दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ ऑर्गेनिक chemistry में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं राहुल सर। दोस्तों आज की वीडियो में यूनिट 15 बायोमोलिक्यूल जैव अणु में हम पढ़ेंगे विटामिन। और दोस्तों आज की वीडियो में हम पूरा विटामिन कंप्लीट कर देंगे। विटामिन को हम समझेंगे, विटामिन क्या होता है, विटामिन का वर्गीकरण कितने प्रकार से किया गया है, जल में घुलनशील विटामिन क्या है, वसा में घुलनशील विटामिन क्या है, विटामिनों की कमी से क्या रोग होते हैं, किस विटामिन का रासायनिक का नाम क्या है, ए का, बी का, सी का, डी का, इस सारी सब चीजें आज की वीडियो में हम दोस्तों पूरा विटामिन कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम पढ़ेंगे विटामिन को कि ये विटामिन होता क्या है। तो दोस्तों इसको मैं पढ़ाऊंगा और साथ ही साथ इसकी पूरी थ्योरी भी आपको बराबर मिलेगी। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले विटामिन की बात करें तो दोस्तों जो विटामिन है, इस विटामिन की खोज की थी फंक नामक वैज्ञानिक ने। ठीक है, वैज्ञानिक फंक थे। इस वैज्ञानिक फंक नामक वैज्ञानिक, अ, फंक ने 1911 में विटामिन की खोज की थी। किसमें? 1911 में विटामिन की खोज की थी वैज्ञानिक फंक ने। ठीक है, अब विटामिन होता क्या है? तो दोस्तों जो विटामिन होता है, ये विटामिन एक कार्बनिक पदार्थ है। क्या है? एक कार्बनिक पदार्थ है। ठीक है, कार्बनिक पदार्थ है। ठीक है, अब ये कैसा कार्बनिक पदार्थ है? तो दोस्तों ये जो विटामिन एक ऐसा कार्बनिक पदार्थ है जो हमारे शरीर की जैविक क्रियाओं को, जो हमारे शरीर में क्रियाएं चल रही हैं कंटिन्यू, हजारों क्रियाएं चल रही हैं कंटिन्यू, इन क्रियाओं को कंटिन्यू चलाने के लिए एक सूक्ष्म मात्रा में, ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा ही मात्रा लो तभी हमारी सूक्ष्म क्रियाएं, जो हमारी जैविक क्रियाएं चल रही हैं वो चालू रहेंगी, ऐसा नहीं। विटामिन एक ऐसा ही कार्बनिक पदार्थ है जो जैविक क्रियाओं को सुचारू रूप से कंटिन्यू चलाने के लिए सूक्ष्म मात्रा में आवश्यक होता है। सूक्ष्म मात्रा में, कम से कम मात्रा में आवश्यक होता है, बट इनको हमें लेते रहना चाहिए। ठीक है, यदि इन विटामिनों को हम नहीं लेते, विटामिनों को हम नहीं लेते तो इससे, इसकी कमी से हमारी बॉडी में कई रोग उत्पन्न हो जाते हैं, कई रोगों से हमारा बॉडी, हमारा शरीर ग्रस्त हो जाता है। ठीक है, इनको यदि हम नहीं लेते तो, तो ध्यान रखना दोस्तों, जो विटामिन एक ऐसा कार्बनिक पदार्थ है जो जैविक क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए सूक्ष्म मात्रा में आवश्यक होता है।
जो मानव शरीर होता है, ये मानव शरीर जैसे हमारा ये मानव शरीर है, हमारा मानव शरीर जो है वो सभी विटामिनों का संश्लेषण नहीं करता। विटामिन मोस्टली दोस्तों A, B, C, D, E और के, ये मोस्टली विटामिन दोस्तों छह प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के हैं? छह प्रकार के होते हैं। अब तो विटामिन पी भी आ गया है जो हमारे सिलेबस में इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। बाकी हमें तो ये विटामिन छह पढ़ने हैं, ठीक है। तो ये जो तो हमारे जो विटामिन है, ये विटामिन हमारा जो मानव शरीर है ये सभी विटामिनों का संश्लेषण नहीं कर पाता, लगभग सभी विटामिनों का संश्लेषण नहीं करता हमारा मानव शरीर। लेकिन मेरे भाई जो पेड़ पौधे होते हैं, पेड़ जो पेड़ पौधे होते हैं, ये पेड़ पौधे लगभग जितने आपको ये जो विटामिन दिख रहे हैं ये सभी विटामिनों का संश्लेषण करते हैं। कौन? पेड़ पौधे। लेकिन हमारा मानव शरीर सभी विटामिनों का संश्लेषण नहीं करता। समझ में आपको आया दोस्तों? तो ये समझना है आपको, यदि विटामिन नहीं लोगे तो इसकी कमी से विभिन्न प्रकार के रोग हो जाते हैं, जैसे रतौंधी हो गया, स्कर्वी हो गया, रिकेट्स हो गया, सूखापन हो गया, बेरी बेरी हो गया, ठीक है, जनन क्षमता में कमी, ये कई सारे रोग उत्पन्न हो जाते हैं यदि विटामिन की कमी रहती है तो, ठीक है। तो इसलिए मेरे भाई विटामिन को कंटिन्यू लेते रहना चाहिए और अंडा दूध हरी सब्जी खाते रहना चाहिए। अंडा दूध हरी सब्जी खाते रहना चाहिए और हमेशा स्वस्थ रहना चाहिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यदि अंडा दूध हरी सब्जियों को खाओगे तो हमेशा स्वस्थ रहोगे, क्योंकि अंडा दूध हरी सब्जियों में लगभग सभी विटामिन पाए जाते हैं, ठीक है। तो आइए दोस्तों अब हम इसकी परिभाषा देख लेते हैं, इसकी परिभाषा क्या है क्या है, इसके बाद हम इसका वर्गीकरण पढ़ेंगे, ठीक है। दोस्तों हम विटामिनों के वर्गीकरण की बात करेंगे। ये आपके छह विटामिन हैं, A B C D E K, ये छह विटामिन हैं। ये विटामिनों की वर्गीकरण की बात करें तो दोस्तों जो विटामिन है वो विटामिन दो प्रकार का होता है। विटामिन कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। एक होता है जल में घुलनशील विटामिन, जल में घुलनशील, जल में घुलनशील विटामिन, विटामिन। और दूसरा मेरे भाई होता है वसा में घुलनशील विटामिन। वसा क्या होता है? तेल होता है। वसा में घुलनशील, वसा में घुलनशील विटामिन, ठीक है, विटामिन, ठीक है। तो मेरे भाई जो विटामिन होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक जल में घुलनशील विटामिन और दूसरा होता है वसा में घुलनशील विटामिन, ठीक है। तो यदि अब हम दोस्तों जल में घुलनशील विटामिन की बात करें तो जल में घुलनशील विटा-, विटामिन दो ही है, एक विटामिन बी और एक विटामिन सी, ये जल में घुलनशील विटामिन है।
दोस्तों ये ऐसे विटामिन हैं जो जल में घुल जाते हैं, जल में विलय हो जाते हैं, इसलिए ये दोस्तों विटामिन बी और विटामिन सी हैं, हमेशा हर रोज लेते रहना चाहिए, क्योंकि ये विटामिन होते हैं मल मूत्र के द्वारा हमारे शरीर से बाहर निकल जाते हैं। मल मूत्र से हमारे शरीर से बाहर निकल जाते हैं तो इनकी फिर हमें कमी हो जाती है, इसलिए इन विटामिनों को हमें कंटिन्यू लेते रहना चाहिए। तो ठीक है, तो दोस्तों ये जल में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। विटामिन बी और सी को जल में घुलनशील विटामिन कहते हैं। ये विटामिन मल मूत्र के द्वारा बाहर निकलते निकल जाते हैं, इसलिए इन्हें कंटिन्यू लेते रहना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों वसा में घुलनशील की विटामिन की बात करें तो इसके बाद जो बचे विटामिन है वो वसा में घुलनशील विटामिन है। क्या क्या बचा है? ए, डी, ई और ये के, है ना। ये जो चार विटामिन है ए, डी, ई, के, ये जो विटामिन है ये वसा में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। ये ऐसे विटामिन हैं ये जो वसा में घुल जाते हैं, वसा में घुल जाते हैं। और हमारे लीवर में एक ग्रंथि होती है लीवर एडिपोस। क्या? लीवर एडिपोस, लीवर एडिपोस, ठीक है। हमारे लीवर में ये ग्रंथि होती है एक लीवर एडिपोस। ये जो विटामिन होते हैं ए डी ई के, ये जो विटामिन हमारे लीवर एडिपोस ग्रंथि या फिर हम कहें ऊतक में संचित होते हैं, एकत्रित होते हैं, ठीक है। तो ये वसा में घुलनशील विटामिन है और मेरे भाई ये जल में घुलनशील विटामिन है। इनको ये हमारे शरीर से इतनी जल्दी बा-, बाहर नहीं निकलते क्योंकि वसा में घुलनशील हैं, तो लेकिन फिर भी इनको हमें दो तीन, दो तीन दिन के, दो तीन दिन के अंतर से इनको हमें लेता रहना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा विटामिन का वर्गीकरण हुआ। अब हम देखते हैं दोस्तों ये vitamin A B C D E इनका फुल फॉर्म क्या है, मतलब इनका रासायनिक नाम क्या है, इनके स्रोत क्या हैं, इनकी कमी से कौन-कौन से रोग हो जाते हैं, इन सब चीज़ को पढ़ते हैं। <coughs> क्योंकि दोस्तों हमारा यही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, विटामिनों के रासायनिक नाम, स्रोत, इनकी कमी से होने वाले रोग, यही हमारा इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इससे ही क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि जो चीज़ें हमने अभी छोटी-छोटी पढ़ी हैं ये तो ना के बराबर आती हैं, बट अब हम जो पढ़ने वाले हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट है, ये एग्जाम में बार-बार आता है, ठीक है, इसलिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आइए दोस्तों इसको पढ़ते हैं।
दोस्तों अब हम पढ़ लेते हैं सभी विटामिनों को, ठीक है। तो दोस्तों ये जो विटामिन वाला ये जो मैं टेबल बता रहा हूँ, ये जो टेबल है आपकी मोस्ट इम्पोर्टेंट टेबल है, क्योंकि दोस्तों इसमें से आपका क्वेश्चन भी आता है और इसमें से ऑब्जेक्ट भी आता है, ठीक है। क्वेश्चन करके वो कैसे देता है दोस्तों, आपको कोई तीन विटामिन दे देगा और उसमें बोलता है कि इसका रासायनिक नाम और इसकी कमी से होने वाले रोग को बताइए, ठीक है। इसमें दोस्तों जो स्रोत वाला टॉपिक है, ये स्रोत नहीं पूछता है कि इसके क्या स्रोत हैं, ये लगभग बहुत कम ही पूछता है।
बाकी विटामिन देता है उसका रासायनिक नाम और कमी से होने वाला रोग पूछता है, ठीक है। तो दोस्तों आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों विटामिन ए है ना, इस विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है मेरे भाई वो है रेटिनॉल। क्या है? रेटिनॉल, ठीक है। और इसके जो स्रोत हैं वो है अंडा, दूध, चावल की भूसी, मतलब चावल की भूसी से मतलब चावल ही होता है, ठीक है। और इसकी कमी से दोस्तों होने वाला रोग है, ये मुख्य रोग है जो है रतौंधी। क्या है? रतौंधी। और फिर ये तो बौनापन, डर्मोसिस है ना, ये तो बहुत कम होते हैं, लेकिन मुख्य रोग है जो विटामिन ए का वो है रतौंधी। क्या है? रतौंधी, ठीक है। तो आप इसको मोस्टली याद रखना, ठीक है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या हो गया? रेटिनॉल। स्रोत हो गए अंडा, दूध, चावल की भूसी। और कमी से होने वाला रोग क्या है? रतौंधी मुख्य रोग है और बौनापन और डर्मेटोसिस, ठीक है। चलो ओके, नेक्स्ट है हमारा दोस्तों विटामिन बी। और विटामिन बी का मेरे भाई जो रासायनिक नाम है वो है थायमीन। क्या है? थायमीन। और इसके जो स्रोत हैं दोस्तों वो है अंडा, दूध, हरी सब्जी। अंडा, दूध, हरी सब्जी, ठीक है। और इसके जो कमी से होने वाला रोग है वो है बेरी बेरी, ठीक है। ये एक दो दोस्तों जो बेरी बेरी रोग है ये सूखा सूखापन से संबंधित रोग है, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हमारा विटामिन है विटामिन सी। विटामिन सी का दोस्तों जो रासायनिक नाम है वो है एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है। और इसके जो स्रोत हैं दोस्तों विटामिन सी का, खट्टे, जितने भी खट्टे फल हैं दोस्तों वो खट्टे फल क्या होते हैं? विटामिन सी के स्रोत होते हैं ना। मुख्य तौर पे आंवला की बात करें, क्या करें? आंवला, ठीक है, आंवला, ठीक है। यहाँ पर आंवला लिख दो, आंवला, ठीक है। तो ये मुख्य तौर पे आंवला है, है ना। और जितने भी जो खट्टे फल हैं ना वो सभी क्या हैं? विटामिन सी के स्रोत हैं, ठीक है। चलो इनमें से संतरा, खट्टे फल है ना, ये सब, ठीक है। चलो हरी सब्जियां भी, आंवला भी, ये इसमें लिखा भी है, ठीक है। चलो आगे बात करें दोस्तों इसकी कमी से होने वाले रोग की, तो कमी से होने वाला रोग है दोस्तों स्कर्वी, जो मसूड़ों से संबंधित है, मसूड़ों में खून निकलने लगता है, मसूड़ों का फूलना, ये सब, मतलब टोटल जो मुंह से संबंधित, मसूड़ों से संबंधित, दांतों से संबंधित रोग है मेरे भाई, वो विटामिन सी की कमी से होते हैं, ठीक है। इसमें से मुख्य रोग है इसका स्कर्वी, ठीक है। स्कर्वी को आप मोस्टली याद रखना, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं और विटामिन डी पर पहुंचते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यदि विटामिन डी की बात करें तो इसका जो रासायनिक नाम है मेरे भाई वो है कैल्सीफेरॉल। क्या है? कैल्सीफेरॉल, ठीक है।
और विटामिन डी आपको पता ही है सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होता है, सूर्य के प्रकाश से। इसके अलावा जो मछली का तेल होता है, मछली के यकृत में जो तेल निकलता है वो मछली का तेल होता है। मछली के तेल से भी विटामिन डी की पूर्ति हो जाती है, ठीक है। इसके बाद इसके कमी से होने वाले रोग की बात करें तो दोस्तों इसके कमी से होने वाला रोग है रिकेट्स, ठीक है, रिकेट्स, ठीक है, जिसमें आपको <clears throat> पीछे वाली जो रीढ़ की हड्डी होती है उसमें प्रॉब्लम जाती है। रिकेट्स और सूखापन से भी रिलेटेड है, है ना। मुख्य तौर पे रीढ़ की हड्डी में प्रॉब्लम होती है इसमें, है ना, जिससे कई रोग फिर हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों विटामिन ई की बात करें तो विटामिन ई का जो दोस्तों रासायनिक नाम है वो है टोकोफेरोल। क्या है? टोकोफेरोल, ठीक है। इसमें दोस्तों इसके जो स्रोत हैं वो है बीज, फलियां, दूध, अंडा। मतलब मुख्य तौर पे क्या होता है दोस्तों, बीज फलियों वाली होना चाहिए, है ना। जो बीज वाली जो सब्जियां होती हैं, फलियां होती हैं, उनको ज़्यादा खाना चाहिए विटामिन ई की कमी से कमी वाले रोगों को, ठीक है। सॉरी, जो व्यक्ति हैं जिनमें विटामिन ई की कमी होती है उनको, ठीक है। अब दोस्तों कमी से होने वाले रोगों की बात करें तो दोस्तों कमी से होने वाले रोग हैं प्रजनन क्षमता में, प्रजनन शक्ति में कमी। मतलब मुख्य तौर पे जो विटामिन ई की कमी से होने वाला जो रोग होता है वो होता है प्रजनन शक्ति में कमी, ठीक है। ये मुख्य तौर पर रोग है, ठीक है। चलो अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और vitamin K, vitamin B one, vitamin B five तक हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों विटामिन हम के की बात करेंगे तो दोस्तों विटामिन के है, इसका विटामिन के का जो रासायनिक नाम है वो है फाइलोक्विनोन। क्या है? फाइलोक्विनोन, फाइलोक्विनोन ये विटामिन के का रासायनिक नाम है। इसका जो स्रोत है मेरे भाई वो हरे पत्तेदार सब्जियां, मतलब जो हरे पत्तेदार सब्जियां हैं ये विटामिन के का स्रोत है। और विटामिन के की कमी से खून का थक्का नहीं जमता, ठीक है, खून का थक्का नहीं जमता। तो दोस्तों इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और आता है, इसमें इसमें विटामिन तो के है, विटामिन के के कारण खून का थक्का नहीं जमता। और दोस्तों एक प्रोटॉन, एक प्रोटीन भी है, क्या है, एक प्रोटीन भी है जिसके कारण खून का जो थक्का है वो नहीं जमता, ठीक है। तो उस प्रोटीन का नाम आपको दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। और नहीं बनता तो फिर हम कमेंट में आपको बता देंगे, ठीक है। और हमें <clears throat> से पूछ लेना कि सर हमसे नहीं बन रहा, हमें बताइए, तो हम कमेंट में कमेंट करके आपको बता देंगे कि कौन सा प्रोटीन है, ठीक है। बाकी हमें कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। चलो <clears throat> इसके बाद दो, दो दोस्तों विटामिन के के बाद हम आगे बढ़ते हैं, विटामिन बी वन की बात करते हैं। क्यों दोस्तों जो बी, जो विटामिन बी है उस बी के भी प्रकार हैं, है ना। तो बी के प्रकार भी दस बारह हैं, लेकिन आपको पाँच ही पढ़ना है, पाँच ही आपको इम्पोर्टेंट रहेंगे, ठीक है। दोस्तों जो विटामिन बी होता है उसे ही विटामिन बी वन बोलते हैं, ठीक है। तो विटामिन बी का थायमीन है तो बी वन का भी थायमीन होगा। इससे रो इससे जो स्रोत हैं वो अंडा दूध है और इससे रोग है जो बेरी बेरी होता है, ठीक है। इसके बाद बी टू की बात करें तो दोस्तों विटामिन बी टू का जो रासायनिक नाम है वो है राइबोफ्लेविन। यहाँ पर ये राइबो राइबोफ्लेविन लिखा है। स्रोत है अंडा दूध और <clears throat> इससे जो रोग होता है वो होता है डर्मिटोसिस। क्या होता है? डर्मिटोसिस रोग इससे होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट दोस्तों हम आगे बात करें विटामिन बी थ्री की, तो विटामिन बी थ्री का दोस्तों जो रासायनिक नाम है वो है निकोटिनाइड, ठीक है, निकोटिनेनाइड, ठीक है, ये लिखा है निकोटिनेनाइड, ठीक है, ये विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है। और इसका जो स्रोत है दोस्तों वो है हरी सब्जियां और इसकी कमी से क्या रोग होता है तो त्वचा का सूखापन, जो त्वचा होती है वो सूखी सी हो जाती है, भदरंगी सी हो जाती है, तो त्वचा का सूखापन इसका रोग है, ठीक है। चलो इसके बाद दोस्तों विटामिन बी फाइव की बात करें, क्योंकि फोर नहीं है फाइव है, तो विटामिन बी फाइव का जो रासायनिक नाम है दोस्तों वो है पेंटेथोनिक अम्ल, ठीक है। क्या है? पेंटेथोनिक अम्ल विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम है। इसका स्रोत है अंडा दूध और इसकी कमी से दोस्तों डायरिया, एनीमिया, मतलब एनीमिया क्या होता है, खून की कमी से होने वाला रोग, ठीक है। तो ये मेरे भाई हमने आपको विटामिन के बारे में बताया। ये विटामिन से रिलेटेड जो टॉपिक है दोस्तों एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों हमने पूरा विटामिन नाम का टॉपिक ख़त्म किया है, समझा है। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें। अगली वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.